स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Aditya motoride में और आज हम बात करेंगे सात ऐसी बाइक्स के बारे में जो कि कुछ ही महीनों के अंदर भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है Honda C B one fifty R. ये एक ऐसी बाइक है जिसका इंतज़ार इंडिया में बहुत सालों से किया जा रहा है और लोग इस बाइक के लिए बहुत टाइम से वेट कर रहे हैं। नेकेड रेट्रो में ये बाइक आती है जिसकी प्राइसिंग होने वाली है एक लाख साठ हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, मतलब एक झलक में ही आपको ये बाइक पसंद आ जाएगी और आपको जो बाइक में इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी टॉप क्वालिटी के देखने को मिल जाते हैं। जो बाइक का सिटिंग पोस्चर है वो भी यहाँ पर आपको अपराइट मिलता है। अगर बाइक के इंजन की बात करें तो बाइक में आपको मिल जाता है वन फोर्टी नाइन सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 20 bhp की पावर और 13 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाते हैं। बाइक में आपको ऑल डिजिटल मीटर मिल जाता है, डुअल चैनल एबीएस, सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेंगे, पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेगा। दोनों ही व्हील्स आपको 17 इंचेस के मिलते हैं जो कि आपको एलॉय में मिलते हैं। सामने का जो व्हील है वो आपको 110 सेक्शन 70 का टायर ऑफर करता है और जो पीछे का टायर है वो आपको 150 सेक्शन 60 का मिल जाता है। सामने आपको 296 mm के डिस्क ब्रेक मिलेंगे और पीछे आपको 220 mm के डिस्क ब्रेक मिल जाने वाले हैं। और जो ओवरऑल बाइक का लुक्स है वो तो एकदम जहर है, बहुत ही शानदार लुक्स आपको इस बाइक में मिल जाता है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो नवंबर 2023 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। तो अगर आप किसी बाइक को लेने का इंतजार कर रहे हो तो आप थोड़ा बहुत इस बाइक के लिए रुक सकते हो। नंबर टू पर आती है Honda C B one twenty five R. यहाँ पर ये जो बाइक है ये आप सबको पसंद आने वाली है क्योंकि ये बाइक थोड़ी बहुत रेट्रो डिज़ाइन की फील भी दे देती है और थोड़ी बहुत आपको नेकेड स्ट्रीट फाइटर का भी लुक अपीलिंग दे देती है। एक लाख दस हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहेगी। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। टैंक पर जो काउल लगा है वो बाइक को एक अलग ही स्पोर्टी अपीलिंग देने में पूरी हेल्प करता है। आपको जो सिटिंग पोस्चर वो अपराइट मिलता है तो किसी भी तरह का बैक पेन नहीं होगा, आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर ट्रैवल कर लोगे। जो इलेक्ट्रिकल्स होंगे, जो विजिबिलिटी है, जो फंक्शनिंग है वो भी यहाँ पर आपको प्राइस के हिसाब से बहुत ही ज़बरदस्त मिल जाती है। बाइक में आपको मिलता है 124 सीसी का single cylinder oil cooled B S six compliant engine, जिसमें आपको 14.7 bhp की पावर और 11.6 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स आपको इसमें छः मिल जाने वाले हैं। बाइक में आपको डुअल चैनल एबीएस मिलेगा, ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल, सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर कोई भी कॉस्ट कटिंग नहीं की जाएगी, आपको सामने यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाने वाला है और डुअल डिस्क प्लेट आपको इसमें अवेलेबल की जाएगी। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो अक्टूबर 2023 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर थ्री पर आती है यामाहा फेजर 150। ये एंट्री लेवल की कम्यूटर सेगमेंट की 150 सीसी की बाइक रहेगी जिसकी प्राइसिंग होने वाली है एक लाख रुपए। इस बाइक का जो लुक्स है वो डिसेंट सा ही है, लेकिन डिसेंट से ही लुक्स में ये बाइक बहुत ही बढ़िया दिखती है। आपको जो इलेक्ट्रिकल सेटअप है वो भी यहाँ पर आपको प्राइस के हिसाब से बहुत ही अच्छा मिल जाने वाला है, तो विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। 149 सीसी का single cylinder air cooled B S six compliant engine आपको इस बाइक में मिलेगा, जिसमें आपको 14 bhp की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाने वाले हैं। बाइक में आपको एनालॉग और डिजिटल का मीटर देखने को मिलता है। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको डुअल शॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाने वाले हैं। यामाहा की यूबीएस ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी आपको मिलेगी, तो जो स्किड वगैरह होने के चांसेस हैं वो आपको इस बाइक में कम फेस करने मिलेंगे। सामने आपको डिस्क ब्रेक मिलेंगे और पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिल जाने वाले हैं। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाने वाली है, तो नवंबर 2023 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर फोर पर आती है कीवे आर के एफ वन ट्वेंटी फाइव। ये एक एंट्री लेवल की कम सीसी की नेकेड स्पोर्ट्स बाइक रहेगी जिसकी प्राइसिंग होने वाली है एक लाख चालीस हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही स्पोर्टी और मस्कुलर है और इसका जो इलेक्ट्रिकल सेटअप है, उनकी जो क्वालिटी, जो फंक्शनिंग है वो भी यहाँ पर आपको टॉप नॉच क्वालिटी की मिल जाती है। तो लुक्स और इलेक्ट्रिकल्स को लेकर कोई भी कंप्लेन आपको नहीं आएगी। बाइक में आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder liquid cool B S six engine, जिसमें आपको पंद्रह बी एच पी की पावर और तेरह न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाने वाले हैं। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाएगा। सिंगल चैनल एबीएस आपको अवेलेबल किया जाएगा और दोनों ही व्हील्स पर आपको डिस्क ब्रेक मिल जाएंगे। तो ऐसे कुछ फीचर के साथ में आपको ये वाली बाइक मिल जाने वाली है। अब अगर बात कर लेते हैं ये बाइक कब तक लॉन्च हो जाएगी, तो दिसंबर 2023 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर फाइव पर आती है हस्कवर्ना स्वार्ड पिलियन 125। ये भी एक नेकेड बाइक होने वाली है। हालांकि यहाँ पर हस्कवर्ना की जो स्वार्ड पिलियन है ना, उसकी 250 सीसी की बाइक पहले ही भारतीय बाजार में आती है, लेकिन दिन ब दिन उस बाइक की सेलिंग्स गिरती जा रही है और अपनी इज्जत बचाने के लिए हस्कवर्ना कंपनी एक कम सीसी की बाइक को भारतीय बाजार में उतार रही है ताकि थोड़ी बहुत उनकी सेलिंग्स बढ़ जाए। एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहेगी। बाइक का जो लुक्स है वो स्वार्ड पिलियन 250 की तरह ही होने वाला है, बस यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत कॉस्ट कटिंग और थोड़े बहुत फीचर्स कम देखने को मिलने वाले हैं। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है और जो इलेक्ट्रिकल्स है उनकी जो विजिबिलिटी है, जो फंक्शनिंग है वो भी यहाँ पर आपको ए वन क्वालिटी की मिल जाने वाली है। बाइक में आपको मिलेगा वन ट्वेंटी फोर सीसी का single cylinder liquid cooled engine, जिसमें आपको 14.5 बी एच पी की पावर और 12 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको 6 मिल जाने वाले हैं। बाइक में आपको ऑल डिजिटल मीटर मिलेगा, सिंगल चैनल एबीएस यहाँ पर आपको अवेलेबल करवा दिया जाएगा। बाइक में आपको स्पोक व्हील्स मिलेंगे, सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाने वाला है और डुअल डिस्क ब्रेक आपको बाइक में देखने को मिलेंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाने वाली है, तो दिसंबर 2023 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर सिक्स पर आती है यामाहा एक्स एस आर 125। ये जो बाइक है वो हर एक भारतीय को पसंद आने वाली है। रेट्रो नेकेड बाइक के अंदर ये बाइक आ जाती है जिसकी प्राइसिंग होने वाली है एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये। बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, जो बाइक की सिटिंग पोस्चर है और जो कंफर्टेबिलिटी है वो भी यहाँ पर आपको अच्छी खासी मिल जाती है और जो इलेक्ट्रिकल्स है उनकी जो वर्किंग है वो भी यहाँ पर आपको टॉप नॉच क्वालिटी की देखने को मिल जाती है। बाइक में आपको मिलेगा वन ट्वेंटी सीसी का oil cooled single cylinder B S six engine, जिसमें आपको 15 bhp की पावर और 14.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाने वाले हैं। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा। जो हैंडल बार है जैसे कि मैंने आपको बताया वो यहाँ पर आपको अपराइट मिलेगा, तो किसी भी तरह का बैक पेन आपको फील नहीं होगा। Dual disc brake with single channel ABS इसमें आपको मिलेगा। फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेंगे और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाने वाला है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो अक्टूबर 2023 में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर सेवन पर आती है यामाहा एम टी वन ये एक नेकेड स्ट्रीट फाइटर बाइक है जो कि आप सबको यहाँ पर बहुत पसंद आने वाली है। एक लाख तीस हज़ार रुपये इस बाइक की कीमत रहेगी। यामाहा का एम टी फिफ्टीन मॉडल पहले से ही भारतीय बाजार में चलता है और उस बाइक को भी इंडिया में बहुत पसंद किया जाता है। तो अब बहुत ही जल्द उसका छोटा वाला वर्जन भी आने वाला है। बाइक का जो लुक है वो आइडेंटिकल रहेगा एम टी फिफ्टीन तरह ही, जो इलेक्ट्रिकल सेटअप है वो भी आपको देखने को मिलेगा। बस जो मेजर चेंजेस रहेंगे वो यहाँ पर कलर्स और ग्राफिक्स में आपको देखने को मिल जाने वाले हैं और थोड़ा बहुत कॉस्मेटिक चेंजेस आपको मिलेंगे। बाइक में आपको मिलेगा 124 सीसी का single cylinder oil cooled B S six compliant engine, जिसमें आपको 14 बी एच पी की पावर और 11 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और नंबर ऑफ गियर्स यहाँ पर आपको छः मिल जाने वाले हैं। बाइक में आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा, dual channel ABS, Yamaha advance technology, जो बिल्ड क्वालिटी वो भी यहाँ पर आपको बहुत ही सही मिल जाने वाली है। सामने आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक सस्पेंशन मिल जाने वाला है। अब बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है, तो नवंबर 2023 में ये बाइक भारतीय बाजार में आने वाली है। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके बताओ कि इन सात गाड़ियों में से आप कौन सी गाड़ी का बेसब्री से इंतजार कर रहे हो। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.